हेलो स्टूडेंट्स वेल्कम तुमार्य यूट्यूप चैनल आज हम नहीं डिप्रेंशन वेक्टर का एक एक मसी क्यू बनाएंगे जिसमें कुछ कोश्टन करेंगे जो हमारे इन्वस्टिज के एक्जाम से बहुत हको है जिनके मदद से कुछ बश्टन कर सकते हैं तो सबसे पहले डिप्रेंशन सबक्राइब बताते हूं चलेंगे और जिनसे आज गर्यां अजिसी वेक्टर को पहले ड्यप्रेंट किया जाता है उस तरह से अगर ये कोई हमारे पास और जीर्ड कोई और यहां पर इसके coordinate color x y z है तो इस पी point का जो position vector होता है उसको r vector से represent करते है r vector जो हमारा होता है x i plus y z plus z k यह हमारे पास r vector होता है तो r vector हमारा x i plus y z plus z k होता है और एक बात और हम आप से करना चाहेंगे कि अगर यह x y z t का function है मतलब t के term में है कि x y z r function of t अगर x y z r function of t यह t के term में है function of t t के term में है then dr vector upon dt dr vector अगर r को t के term में differentiate किया है तो इसे velocity vector करते हैं तो dr by dt rate change and displacement is known as velocity that is velocity vector and d2r upon dt2 को जो हम represent करते हैं d2r upon dt2 को इसको हम acceleration vector से represent करते हैं किसी particular point t ब्रवर 0 किसी पे पूछे तो वहां पे t की जगा वो point रख देंगी तो एक बात तो यह है कि अगर किसी point का position vector x i plus y j plus z k है तो dr by dt velocity vector होता है d2r upon dt to acceleration होता है अगर इसका magnitude निकालना तो mod लगा लगा लेता है ंडरूट i k के option के इसका रख जे के पसके के यही काम यहां पे करते हैं उसके माद बच्छो अगर दो vector a vector and b vector b two vector a और b दो vector है कुछ हम points बता रहे हैं जिनसे questions अगर लगाने कापी असान है बी two vectors अगर दो vector a और b दो vector है then पहला यह है कि d dt of a dot b जो होता है अगर a dot b का d dt निकालते हैं तो इसकी value d a by dt dot b plus a dot d by dt होता है मतला आप पहले वाले पर डेक्ट्राइन सुसन कर लो dot b के साथ ले लो plus a dot d by dt dot product लेने आता है तीसरी बात यह होता है कि अगर d dt a cross b अगर करें तो इसकी values होती है a cross b की d a by dt cross b plus a cross qb by dt अच्छा किसी वेक्टर के साथ cross 0 होता है और किसी वेक्टर के साथ dot mod of a का जैसे a dot a mod of a का स्क्वार है ठीक है लेकिन i cap dot i cap होगा तो बहुता है एक बात तो यह होता है तो same vector के cross product जो होता है उसी vector के साथ cross product 0 होता है लेकिन उसी vector का उसी vector के साथ और dot product plane a dot a करें तो more a का whole of square रहता है तो यह कुछ points अब लोग ध्यान लखेंगें अब जड़ा हमारे जो question और को मैं आपको बताते चाहते हैं कि करने सब सोही में भी आयता है कोई भी question आप इसली attempt करीं यह कुछ फॉम्मले आप लोग लेता है पहला question अगर देखें तो पहला question वहरा कह रहा है कि ddt ddt r cross dr y dt की क्या वह जो तो अब ddt r cross dr y dt निकालने के लिए सबसे पहले आपको एक फॉम्मला अभी लिखा कि ddt a cross b का ddt a cross b जो होता है यह क्या होता है पहले वाले का differentiation cross b plus a cross dby dt यह तो ddt a cross b होता है dby dt cross b plus a cross db by dt अब इसको करेंगे तो ddt ddt पहले वाले का अब पहले का ही करेंगे नहीं तो फिर cross b b cross a किल्कवल नहीं होता ddt first r cross second second का मतलब dr by dt plus a r cross ddt of b b का मतलब dr by dt b का मतलब dr by dt उसी वेक्टर का उसी वेक्टर के साथ cross protect अगर दोनों वेक्टर से हैं होता है ddt a r cross b b पुरा यह वेक्टर है plus a r cross ddt of b b का मतलब dr by dt उसी वेक्टर का उसी वेक्टर के साथ cross zero होगा r cross यह हमारा dr by dt का ddt किया तो d2 r upon dt 2 होगया r cross d2 r upon dt2 के e को लागने कहने को तो हमारा यह पार्ट सही है r cross d2 r upon dt2 b पार्ट सही है second question जो हमारे पास है second question जिरा हम बने सकते है second question जो हमारे पास है एक particle move से लाँए कर एक particle किसी करण के लाँए जिसका parameter equals t parameter ने इस तरह से दिया हो हमें t equals to zero के velocity निखा हो है second में r vector आप जानते हो r vector क्या होता है अभी मैंने बताया था x i plus y j plus z के अगर x y z उसके component है तो x i plus y j plus z के यह r vector होता है r vector is equals to x की जगा e नदी कवार minus t into y क्या y की जगा 2 cos 3t into j क्या z की जगा 2 side 3t into a यह तो r vector x i plus y j plus z की इतने i, इतने j, इतने हमें velocity निकालना है velocity का मतलब dr by dt velocity विजाएगे t बढ़ जीदो पहले dr by dt और यह यह से जगालना होता तो d2r upon dt e to the power minus t to the power minus t cos 3t का minus sin 3t और 3t का फिरसे करेंगे तो 3 यह जेगा, that is 6 into j प्लस इसका रिख करेंगे 2 sin 3t का पॉस 3t और 3t का फिर से करेंगे तो 3 है तो यह 6a का यह यह से ब्रशन निकालना था तो एक बार और एपनेश रेक्र कर लेते हैं x y z दिया हो तो आर वेक्टर x i plus y j plus z दिया हो यह वेलासिटी वेक्टर है at t is equal to 0 गनिकालना t is equal to 0 velocity vector is equal to minus e to the power minus 0 into i minus 6 sin 3 into 0 into j plus 6 cos 3 into 0 into k to minus 1 e to the power 0 1 हो था है तो minus i तो यह रहा sin 0 0 cos 0 1 plus 6 k minus 1 वेलासिटी वेक्टर जो पायगा minus i plus 6 k है तो इसका पी पार्ट सही है तो इंपोर्टन बात यह है कि x i plus y j plus z k करें x y j दुखने d r by dt करें इसको t कर्षपर differentiate करें t की जगा 0 को उसने 0 को पूछाना अभी acceleration पूछता तो इसको एक बार और और differentiate कर लेते हैं then further t की जगा हम लोग 0 को पूछर सकते हैं थर्ड कोशन लिए देखते हैं थर्ड कोशन हमारे पास क्या है थर्ड कोशन जो हमारे पास कह रहा है third one is कह रहा है कि r vector जो हमारे पास दिया गया है वो हमारे पास दिया गया है a vector cos omega t plus b vector sin omega t this is r vector जहां पर a vector and b vector and omega constant है किसी constant vector का derivative 0 होता है अब हमें करना क्या है r का dr by dt के सब cross कहला है कहला है तो मतलब हम सबसे पहले dr by dt निकाला है a और b constant है मतलब इनके derivative यह constant की तरह भी हैप करेंगा a और b का derivative निकालना हम तो 0 होता वैसे तो यह constant है हमें t के respect में करना है तो dr by dt कह निकाला a vector तो constant हो गया into d dt और किकना किया d dt और cos omega t प्लस यहाँ पे b vector constant हो गया d dt और sin omega t उसने बोला है कि a और b constant है अब यहाँ पे cos omega t के जब उन करेंगे तो – sin omega t और omega t का करने के तो omega जाएगा b vector sin omega t का cos omega t omega t का करेंगे तो omega का कहने तो मतलब minus a vector omega into sin omega t यह रहा, प्लस B vecter ω्मेगा, और अस्मेगा टि हमारे पास यह रहा, ये दो value हमारे पास जो रही, ये हमारे पास value, दि-र वेक्टर पॉन दीटी के रही, d r vector upon dt आया जो उसका हमें r के साथ cross लेना है now r cross d r by dt निकालने जा रहे है r cross d r by dt हम निकालने जा रहे है r cross d r by dt r की value हुआने कास है a vector cos omega t a vector cos omega t plus b vector sin omega t this is the value of r vector और इसका cross करना है minus a vector omega sin omega t a vector cos omega t stressed it अब देखे पहला समय के सब cross लेंगे cos omega t cross उसी vector उसी vector का vector के साथ cross होता है उसी vector का उसी vector के साथ cross 0 जीडेरोगा अब एका b के साथ cross लेगे a cross b omega c almighty cos omega t Cos squareability minus b kg एका 1 तो यह रहा फिर से लेचिए ne理े कर रूस Film यह देया प्रोस जिरो होता है, a cross b omega cos square omega t minus b cross a omega sin omega t sin square omega t और b का b के सब cross product 0 होगा, अर यहां पर क्या है, a cross b तो यह रहा, और यहां पर omega cos square omega t अब a cross b minus b cross a होता है, तो यह दरह टेक प्लस हो जाएगा, प्लस a cross b omega sin square omega t हमारे पास यह हमारे पास, omega तो constant t है, omega a cross b हमारे बहार आ गया और यहां पर बचा, cos square omega t plus sin square omega t हमारे पास यह बचा, cos square omega t plus sin square omega t बचा है, तो this is omega into a cross b, यह बचा, omega into a cross b मतलब b part हमारे v option सही है, तो थर्ड का भी option हमारा सही जरह हम फोर्थ question जरह देखते हैं कि फोर्थ का क्या होगा, फोर्थ का क्या होगा तो इस ट्रेट के question आदे तो बहुत एजली कर सकते हैं फोर्थ के जरह हमारा option देखते हैं कहह रहा है कि R के unit vector in the direction of R vector आप लोगोने पढ़ा होगा है कि किसी vector के लाओ, अगर unit direction है तो वो vector अपन उसका mode मतलब यह R vector है और यह P है, मालने जिए इसका position vector R vector है इसकी direction में unit vector जो है R cap है, तो R cap क्या होगा? वो vector जिसकी direction में unit vector है और उसका mode, mod R vector मतलब R vector upon mod R का मतलब R होगा है, अब हमें क्या करना है? R cap कर DR cap upon dt के सब cross लेना है अब हमने क्या किया है, D by dt of R cap लिया है, इसका D dt कर रहे है, इसका D dt कर रहे है, मतलब d dt of R vector upon R के है तो अब यहाँ पर U upon V लगा है, क्यों भी DR by dt का टर्म सही है भी, अगर यह constant होता है, तो 0 होता है, मतलब इसको U upon V लगा R square R into D dt of R vector, minus R vector into D dt of R हमारे पास, D dt of R के होगा यह तो वैलवागे, DR cap upon dt की वेले लिया है, R into D dt of R vector minus R U upon V, V square V dt dt of R vector minus R vector dt of R अब क्या करें, R cap का DR by dt की साथ क्रोस करें, R cap का क्रोस करें, DR cap upon dt की साथ क्रोस करें R cap की वेले कितनी, R cap की वेले R vector upon R है, CROSS R into DR by dt minus R DR by dt upon R square, इसके साथ क्रोस करें तो आते सितों नितना सब्सक्रां केशा है, जी भी, देख्याद की लग Welsh रही तो मिदूर से मिल्स सब्सक्राइब, इस और खरीत सब्सक्राइब भी जा है, तो रोकिना खरीति मैंने क्यले जा और साव में। और अपॉन में कितना बचेगा रसकार, यला पार्ट टो नहीं है कि उसी वेक्टर के साथ ग्रॉस जीरो होता है, तो र वेक्टर अपॉन अर रसक्वार क्रॉस्ट ग्रॉस्ट ही इसलिए एक ओप्सन सही है, इसले पार्ट आता है तो बहुत एजली कर सकते है, कुछ कोश्च तो यज अर और द ऑक लाप्रेटर, इसकी वेलुस होती है, यह एक वेक्टर कॉंटिटी होती है, इसकी वेलुस होती है, पाई डेल डेल आज, जे डेल डेल ओल य, पलस के डेल देल य, आईजे के के होने के करम यह हमारा एक बैक्टर यह यह हमारे का यह करिए हनी करम यह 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 व्याय हैel attached यह सागर्द फाई है तो ड्रेट फाई है ड्रेट फाई है ड्रेल पैसे ॡ और देल तो यह वारें पाश एक वेक्टर कॉंटिटी है, ग्रेट किसी स्केलर पॉइंट का निकालते हैं, फाई स्केलर पॉइंट फाई जेके नहीं होगा, लेकिन डेल फाई निकालने के बाद, आई डेल डेल एक्स, जे डेल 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 वाई, जे डेल फाई बाई डेल वाई, लस के डेल फाई बाई डेल यह आपकी एक बेक्टर प्व हो साया तो delby अपकर एक बेक्टर से क्वह है उसके वाज एक छीज डैवर्जेंस ऑप से तैंध्टर is डैवर्जेंस कोननी कोई मालिटर यह बैक्टर वी है इसका डैवर्जेंस अगर वी इनकारना हो तो divergence V, del dot V होता है del क Industry, del x, j del y, k del del z, लिख departments dot V pector के साथ ले लेते हैं अच्छा, solen Attal vector को लें होता है solen Attal vector, solen Attal vector solen Attal vector ऐसे vector होते है ऐसे vector solen Attal होते है जिसका divergence जो होता है वो 0 के कोल होता है कहने को बतलब कोई भी वेक्टर सोलिनाडल वेक्टर होगा जब इसका डाइवर्जेंस जी रहोगा एक हमारे पास करल उपे वेक्टर होता है करल उपे वेक्टर अच्छा डाइवर्जेंस में मैंने का किया डाइवर्जेंस में मैंने डेल डॉट वी किया करल में करल भी वेक्टर ने जो होता है वो डेल क्रॉस भी होता है डेल क्रॉस भी होता है कोई वेक्टर सोल नडल कहलाता है जब उसकर डियावरजेंस कर एक इरोटेशनल वेक्टर होता है इरोटेशनल वेक्टर क्या होता है कि कोई भी वेक्टर इरोटेशनल वेक्टर जम उस vector का curl 0 होगा, कोई vector irrational vector क्यलाता है जब उसका curl 0 होगा अब जरना question देखते हैं, जरने ही सारे questions क्या है उसको जरना देखते हैं तो del i del x plus j del y plus k del j del phi निकालेने तो i del phi by del x, j del phi by del y plus k del phi by del y जैवर्जेंस डेटर्ट भी होता है, जैवर्जेंस भी कर्ल डेल क्रॉस भी होता है, इरोटेशनल होता है, जैवर्जेंस भी कर्ल भी जिल होता है, तो इकनी वात हमारे पास है, क्रोश्टन उसको करने के लिए, अब देखे, F and G are scalar point function, मतलब इन दोरों में I, J के नहीं, देल F, G निकालना चाहरा है, तो देल F, G का मतलब हो गया, डेल का मतलब, I del del X, plus J del del Y, plus K del del Z, K del del Z, और F into G, यह इतना हो, इसका मतलब यह होगया, FG की जगा हो सकता है, हाई साही आजए, तो दिख्कत वाली बात ने है, डेल del X of FG, plus J del del Y of FG, plus K del del Z of FG, हमारे पास यहाँ पर, तो यहाँ पर F and G scalar है, तो दोनों में X, B, Y, B और Z, यह scalar function में X, Y, Z हमारे पास है, तो यहाँ पर आपने product rule लगा है, product rule लगा है, तो first del del X of G, plus Z del del X of F, plus J, F del del Y of G, plus Z del del Y of F, plus K, F del del Z of G, plus Z del del Z of F, यह है, हमारे पास इतना है, चुकि scalar function है, डेल की वेलू रखी, this is del operator, I del del X plus J del del Y, plus K del del Z, इसका में पर आशल derivative है, product rule लगा है, first difference of second, plus second difference of second, this difference of second, तो यह काम यहाँ पर त्या है, क्याँ पर सारे F eq pass लेले है, F eq pass लेले, तो I del G by del X, F eq pass, J del G by del Y, J del G by del Y, plus K eq pass, K f वाले पास, K del G by del Z गेरा, plus G वाले एक pass, I del F by del X, I del F by del X, J del F by del Y, J del F by del Y, plus K del F by del Z, अमारे पास, यह है, इतना राहा है, यह वाले पर आप देखो, I del G by del X, plus J del G by del Y, plus K del G by del Y, तो इसको आप इत्मिनान से, del G लेसकते हैं, क्यों? del की वाले पास, I del X, plus J del Y, plus K del Y, अम्दर लाइन इतना है, और plus G, इसको डल F लेक सकते हैं, del का मतलब I del X, plus J del Y, plus K del Y, अम्दर आप इतना है, तो del F G की वाले, बस ऐसे यह रखो, पहला, del of G, plus दूसरा, del of L, ठीके, F del G, plus G del Y, यतना है, तो del F G is equal to L del G, plus G del Y, तो इसका A पाट से हैं, वह अगर F upon G वाजाए बहा, तो इसका क्यों होगा, U upon B लेका लेंगे, सिम्राली, G square, G del F, G del F, minus F del G, फिर से जहां रखिये, और यहां plus होता है, तो del F plus del G, F minus G होता है, तो del F minus del G, 5 side होता है, 5 side होता है, यह इतने का square, G square, G square, पीचे G square, G del F, G del F, minus F del G, जैसे U upon B लेका है, तो छटे का A पाट से हैं, G square, G del F, minus F del G, साथमा कोश्चिन जैबा देखिये, साथमा कोश्चिन में मारे पास कहरा है, कि R vector जो मेरे पास दिया गया है, वो मारे पास X sin plus Y j plus Z k है, R vector X sin plus Y j plus Z k है, और इसने हम से divergence होता है, divergence का मतलब जो उता है, delta dot R vector, delta dot R vector, तो divergence का मतलब देट dot, इसका divergence पूछा है, तो del की value मैंने I del del X plus J del del Y plus K del del J रखा और dot R, dot R का मतलब हमारे पास X I plus Y J plus Z के हो गई, यह dot R हो गई, अब उनके यहाना जब dot ले रहा है, तो I का जब I के साथ dot लेंगे, तो 1 हो जाएगा, तो यहाँ पे del del X of X हो जाएगा, J का J के साथ dot लेंगे 1 हो जाएगा, del del Y हो जाएगा, K का K के साथ dot 1 हो जाए, del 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 Z ड़ जाएगा, X का एक तरिसाथ partial 1, Y का Y के स्ट्रिक्ट में 1, 1 1 plus 1, 3 तो अगर आपको divergence R vector पूछे, एक सर पूछता है, तो इसकी value 3 बताएगे, तो 7th का जो है, उसी पार्ट से, उसके बाद कर्ल R पूछे रहा, वैसे भी द्यान लेखे कि R vector का कर्ल 0 होता है, लेकिन कैसे है, द्यान लेखे, ये तो हमांता 7th का अप्सन आगया, आत्मा जो है, कर्ल R, कर्ल R जब पूछे, कर्ल का मतलब होता, अब उने हापे डेल की वेलू, डेल की वेलू, I del del X, plus J del del Y, plus K del del Z, K del del Z, और क्रोस R, R का मतलब, XI plus YJ plus Z, तो R vector का मतलब, ये तो, अब याँपे determinant निकालें, कर्ल R का मतलब, डेल क्रोस R, डेल क्रोस R का मतलब, ये डेल की वेलू प्रोस एक, याँपे रहा, I, J, K, del del X, del del Y, del del Y, del del Z, X, Y, Z, याँए इन्टो, एक फ्लोस एक फ्लोस, del del Y, Z का करेंगे 0, minus del del Z, Y का करेंगे 0, I, एक फ्लोस एक फ्लोस, this into this, minus this into this, del del Y, Z का 0, minus del del Z, del Y, minus J का कर लिया, अब यहाँपे, A del del X of Z का 0, minus del del Z, X का 0, plus A, यहाँपे, del del X of Y का 0, del del Y, X का 0, और रहा, 0 आप लिए, तो करल R वेक्टर, तभी रहा, करल R वेक्टर की बात करें, करल R 0, करल R 0, डेवर्जेंस R 3, यहाँद रखेंगे, डेवर्जेंस R 3, और करल R 0, करल R 0, करल R 0, करल R 0, अब लिए, उसके बाद, 9th क्रेश्चिन कहा रहा, 9th क्रेश्चिन जो कहा रहा, कि, एनी वेक्टर, इस सोलिनाडल वेक्टर, वोज डेवर्जेंस इस, कोई वेक्टर बच्चिन सोलिनाडल होता है, जब उसका डेवर्जेंस 0 होता है, और कोई वेक्टर रोटेश्नल होता है, जब उसका करल 0 होता है, करल 0 मतलब देल क्रॉस, जो वेक्टर है वो 0, divergenz del dot जो वेक्टर है वो 0 उसके बद कहारा है वेलु अपने वी वेक्टर जन रहा होगा, वो 0 रहा होगा क्योंकि गे वेक्र सोलनोड है तो चहर सी बात यसका divergen जिरो रहा हो divergen का मतब del.b0 रहा हो del की value i del del x plus j del del y plus k del del z ये रहा और dot B की वहलू B AX plus 3Y plus 4Z into I plus X minus 2Y plus 3Z into J 3X plus 2Y minus Z into K is equal to J यह सोले नदल एक स्लेस का दिवर्जेंस का दिवर्जेंस का मतब दल.V0 दल की वहलू रखी डॉट एकना अब यहांपे जरें डॉट पे रहें, I.I.1 में रहें, यहांपे अगर दल दल X of AX plus 3Y plus 4Z का मारे पास यह रहां J.J1, दल दल Y हमारे पास आए रहें, X minus 2Y plus 3Z रहें, K.K1, दल दल Z यहांपे रहा, 3X plus 2Y minus Z to be equal to J, यहां मारे पास इतना रहें अब यहांपे डेंडर X, इसका करेंगे तो A आएगा, X, I, N, 0, 0, यहां पे करेंगे, तो इसका 0, इसका minus 2, इसका 0, जिसके रिस्कुर्ट में कर रहें, उसी का होगा बाकी सब कॉंस्टेंट Z के रिस्कुर्ट में, minus 1 is equals to 0, A is equals to 3, दोस्तों, इसका B options है, तो ऐसे क्वांट आखेंगे, जब भी solunodal का है, तो उसका divergen 0 करके, आप ए निकाल सकते हैं, divergen del dot V 0 होता है, उसको solve किये, A की value हुमारे पास मिल गई, तो इस टाइप के questions हम बहुत एजली कर सकते हैं, कुछ question कर रहा है, कुछ question और लेता है, एक question है, grade A dot R is where A vector is constant vector, तो constant vector का मतलब उसमें variable नहीं है, क्या होगा, वैसे आपको grade का मतलब del होता है, del की value i div x plus j div y plus j div y, del x partial differentiation with respect to x y z, अच्छा जरा, grade A dot R वैसे तो A vector होता है, वैसे क्या A vector होता ही, अब इसको करने के लिए क्या करे अगर हम A vector कुस पर से component को में A1i plus A2j plus A3A ले लें तोड़ा short में, और R vector अगर हम XI plus YJ plus Z के लिए R vector हमारे पास है, अगर हम A का R के साथ dot निकाल लें और उसके बाद उसका grade निकाल लेंगे, A dot R जब इसका dot करेंगे, I dot I1 होगा, फिर यह आएगा A1x plus A2y plus A3z दिक्चवा गया, K dot K1 होगा, अब इसका grade निकाल लेंगे, grade A dot R, grade A dot R का मतलब होगया, del A dot R, अब डेल की value आपको पता है, डेल की value है क्या, डेल की value कुछ इसका रखी है, अब इसको अंदर लेंगे, I into इसका डेल लेक्स किया, जब इस पूरे का डेल लेक्स किया, तो A1, X का 1, A2y इसमें X आया नहीं, तो इसका 0, इसका 0, इसका 0, पार्शल कर रहा है, J, डेल लेक्स किया, तो इसका 0, इसका 0, K डेल लेक्स कर रहा है, तो A3 है, कहने कितर, A1i plus A2j plus A3k आगया, A1i plus A2j plus A3k के किसके बराबर है, A vector के बराबर है, ग्रेंट A.R जो आ गया, ग्रेंट A.R ये हमारा A vector के इक्वल आ गया, तो इसका A part से है, बार में question के जरा देखिये, कुछ नहीं कह, simply A vector, A vector लिखा, A dot R निकाला, ग्रेंट निकाला, बार में question जरा देखियो चुछू, बार में क्या है, हमें ABC निकालना है, जब की A vector irrotational है, irrotational vector का होता है, B vector is irrotational, अगर irrotational है, तो V vector का curl 0 होता है, curl का मतलब डेल क्रोस B 0 होता है, DEL का मतलब, I del del X, plus Z del del Y, Z del del Y, plus K del del Z, cross B, V का मतलब, हमारे पास, X plus 2Y plus, AZ into I, BX minus, 3Y minus, Z into J, plus 4X plus, CY plus, 2Z into K, ये आपका 0 होता है, क्योंकि irrotational vector इसका curl जोता है, अब इसके बाद, अब हम इसको क्या कर सकते हैं, इसका determinant बना सकते हैं, determinant बनाने के बाद क्या है, I, J, K, DEL del X, DEL del Y, DEL del Z, यहाँ पर कितना है, X plus 2Y plus, KZ, BX minus, 3Y minus, Z, 4X plus, C, तो यहाँ पर I, J, K, DEL del X, DEL del Y, DEL del Z, X plus 2Y plus, Z, BX minus, 3Y minus, Z, 4X plus, CY plus, 2Z is equal to Z, यहाँ कितना है, I into, ये close, ये close, ये close, ये देखे, इसका इसके साथ के, इसके साथ के साथ, ये तो इसका इसका साथ पाप्शल करेंगे, तो इसका जिरो के जैएगा, इसका सी आएगा, या तो जिरो के जिरो के जैएगा, इसका से Jim canôioor करेंगे, 10DD data also its COFT प्लस का के लए सबस्की फश्यार कि पर भी KA!!!!!!!! बजिस तो माइनस हाटust लिए जनाा प्लस से बनात अगल क्ला The अब ऐसे कोश्चन में डेटा चेंज करता है या नहीं भी चेंज करेंगा इतना है A4 B2 C-1 A4 B2 C-1 यह देखिए B part A4 B2 C-1 तो इसका B part सही है फटिंग कोश्चन इस्टेट तो कोश्चन जरूर आता है करल आप निकाली के डेल क्रॉस और उसके बाद उसको expand कर यह compare कर यह आपका ADC भी लागता है यह rotational भी curl जिरू होता है solar needle में emergency अगला जो question ने 13F दिया हुआ है grade f निकालना है 13 में grade f निकालना है point भी दिया हुआ grade f का मतलब होता है grade का मतलब del up होता है और del की value क्या होगी i del del x, j del del y, j del del y, k del del z और f की value f की value कितनी 3x square y, minus y cube z f की value i inटू अनना रहे del del x, graded का मतलब del up इस तरह कोई भी पाठा है आप del up कर यह f की value अनना रहे del del x, 3x square y, minus y cube z plus j, del del y, del del y, 3x square y, minus y cube z plus करके, del del z, del del z, 3x square y, 3x square y, minus y cube z अब del del x किया partial कर रहे तो इसका 2x है ला this is 6xy यहाँ आप x है नहीं इसकर रहे रहे j, del del y कर रहे तो यहाँ कितना रहे 3x square y का 1 y कर स्कुट में कर रहे तो y cube का 3y square into z आ जाए k, del del z कर रहे तो यहाँ तो z है नहीं इसकर रहे minus y cube z का 1 तो यह तो इतना है अब हमारे पस point इतने दिये गए at 1 minus 2 1 6i x की जगा 1 y की जगा minus 2 plus z 3 x की जगा 1 का square 1 minus 3 y की जगा minus 2 का square z की जगा 1 minus k y cube 1 का y कितना है 6 तू जगल minus 12 y की जगा यहाँ पर है 3 और 4 4 तो यह आगया minus का कितना minus का 9 j और minus का k 10 की जगा minus का यहाँ पर कितना है y की जगर हमारे पास y की जगर minus 2 तो minus 2 का की minus 8 की तो plus का 8 की जगा तो that is minus 12 by minus 9 j plus 8 की तो भी पाट से the value of divergence uv जब भी कभी protein question में divergence uv की value लगत है तो divergence uv जहाँ पर u is scalar और v vector तो divergence uv की values होती है del u पहले वाले का del ने का लिए del u dot v v के सा dot करिए plus u divergence v करिए divergence v करिए divergence v करिए दूसरी बात हमारे पास कहा है phi squared harmonic function harmonic function harmonic function ऐसे function होता है जो laplace equation से describe करते है laplace equation क्या होता है phi को phi का अगर del square में del square phi अगर 0 आता है तो ये laplace equation कहलाती है और ऐसे function harmonic function कहलाते है कोई function phi harmonic कहलाएगा when del square phi स्बस तुजए तो इसका बीवर्ट से curl grade phi किसी भी scalar point function के great color curl है तो वह always 0 आता है ये वाद जयार रखेंगे curl grade phi या curl del phi जहांपे phi scalar point function है curl grade phi always 0 आता है कुछ question हो लेता है next question जो है the value of del r की power n या r की power m हो तो इसकी value क्या होती है del r की power n की values होके n r की power n minus 2 into r vector ये होके दरसल r vector जो होता है वो x i plus y z plus z के होता है और r vector तो नहीं है ये mod है vector नहीं लगा हो है तो under root x square plus y square plus z square मतलब r कितना आ गया x square plus y square plus z square की power 1 by 2 r की power n कितना आ गया x square plus y square plus z square की power n by 2 अब del r की power n निकालना है del r की power n का मतलब i del del x plus z del del y plus k del del z of x square plus y square plus z square की power n by 2 इसको नहीं लगा है i into del del x की है तो n by 2 इसकी power n by 2 minus 1 और फिर x square कुट में गया तो 2x है plus z similarly n by 2 x square plus y square plus z square की power n by 2 minus 1 into 2y आया plus k into n by 2 x square plus y square plus z square की power n by 2 minus 1 into 2z अब यहाँ पर आप देखो तो 2 से 2 cancel out होगे 2 से 2 cancel out इस 2 से 2 cancel out A2 से 2 cancel out अब यहाँ पर एक काम यह कर सकते हैं की n into x square plus y square plus z square की power n by 2 minus 1 कुट में पर देखो यहाँ पर आया x i plus y z plus z की यह बस आप यहto r रुक्तर के बहाब होगे n और mod आख जो हाँ देखो जो हाँ then root x square plus y square plus z square plus z square रुता है इसको under root x square plus y square plus z square रुक्तर whole square into 2 seat n minus 2 इतना लिख सकते हां यहto r रुक्तर होगे 2 seat square यह 2 seat n minus 2 upon 2 कुछ यह 2 cancel out इस 2 रुक्तर n आट तो र क्कार n-2 इनना इनना थेलो व्थू . और न मेंसा न की सरह वथा मृटर Figणक। में मल तो तो 3 आटाकि फ्रायख वागा थे हमाने कि अगष giàते हैं तो र की आः कि आट notch एंतु अगर अग्ला कोश्चिनिले को अगई रिजर टेलरी आपगा लिए सभी है आत्वार चीजिए छो देला रिजले को लिए लिएर कोश्चिनि tutto अगला question है divergence R की power M into R vector बताना है divergence R की power M into R vector देख्या बल्कु सिंप्पल स्टेट पर कोई question है R q by R 4 R 5 by A vector है तो सबसे पहले आपको एक बार बता है एक अभी desert आपको बताया कि एगर A scalar हो और A vector हो divergence U ही तो इसकी वैलो चे तो दिल आर की पारेंट कितना सा नहीं इसा थे तो आर की पारेंट कितना सान है दल R की पार N, Nr की पार N निस्टु आज़ता है, दल R की पार N, Mr की पार N-2 into R vector, dot R vector, plus R की पार N, और सुरु में दिवर्जन सार थीन रुप यह था, कर राट जिनो, तो दिवर्जन सार थीन होता है, Mr की पार N-2, R dot R, उसी वेक्टर का उसी वेक्टर के सार दॉर्ट स्क्वार होता है, 3R की पार N, Mr की पार N, यह 2-2, cancel out होगया, 3R की पार N, 3R की पार N, R की पार N कमन होगया, तो M प्लस 3 into R to the power N होगया, यह तो दिवर्जन्स, R की पार N into R vector की वैन्वी आगई, M प्लस 3 into R की पार N, यह होगया, अब उसके बाद क्या है, करल R की पार N, R vector क्या होता है, 19 तो, करल UV vector का formula उता है, करल UV का formula उता है, डल U cross V, प्लस U curl of V, U curl of V, इस इस करल U, तो करल U की जगा, आपके पास R की पार N है, वी की जगा R vector है, तो, डल U, डल R की पार N, cross V, प्लस U, U की जगा R की पार N, curl B की जगा R vector, अब डल R की पार N, यहां पे डल U, एक स्किलर एक वेक्टर को करल, UV के पॉबले में एक स्किलर एक वेक्टर रखा, डल R की पार N की वेल होता है, N R की पार N माइनस 2, इंटू R vector, cross R vector, plus R की पार N, curl R 0 होता है, पीछे को पर चुके हैं, curl R 0, और उसी वेक्टर का, उसी वेक्टर के सब, cross 0 होगा, plus 0, 0, that is, curl R की पार N, R vector, 0, curl R की पार N, R vector की वेल जग निकालेंगे, तो यह हमारा जिलोग हो जाएगा, अब जरह हम 20th question को किसी में दिखा रहते हैं, कि किसी से connected to 20th question, अब 20th question ज़र देखिए, व्यांज़ देखो रसुमेंगे 20th question, हमें, यहां तो इंपॉर्टेंट बार किये हैं 20th में, कि देड़ डॉट, देड़ डॉट रॉट इंटू आर वेक्टर निकाला है, देड़ डॉट का मतलब डाइवर्जेंस होता है, मतलब डाइवर्जेंस, आर क्यूब इंटू आर वेक्टर, यह निकालना है, देड़ डॉट का मतलब डाइवर्जेंस, सिर्फ देल कमफलब ग्रेट, डेल प्रॉस कमफलब कर दोंता है, तो यह देखिए, इसी फॉर्माट के बन गयाद है, वर देंस R की पार M into R बेटर, यहां पर M3 है, तो क्या करेंगे, यहां पर इसमें रखेंगे, तो 3 plus 3 into R की पार 3, that is 6RQ, 6RQ, तो इसकी वाल कितनी है, 6RQ 23 की फ्रॉस्ट की बैरीश है, तो 21 की फ्रॉस्ट वाल कि, यहां चासरा, 22 की फ्रॉस्ट है, तो Ë 20 फ्रॉस्ट की फ्रॉस्ट की बैलीश ग्हां गे, 6RQ, 22 की फ्रॉस्ट पार 2, queésus Province यहां चाहिए, U इतना है, U.CRL U निकाल ला है, कहले CRL U निकाल है, U वेक्तर हैं, पर दिया हुआ है, x plus y plus 1 into i cap plus j minus x plus y into k cap हमारे पर दिया है, अब हमने पहले कर्लियू निताना, कर्लियू का मतलब बता है del cross u, del cross u del का मतलब बता है, i del del x plus j del del y, j del del y plus k del del y cross u, cross u का मतलब हमारे पास रहा, x plus y plus 1 into i cap plus j minus x plus y into k cap हमारे पास यहाँ पर जब हम प्रोस करेंगे, तो यहाँ पर आएगा, i, j, k, del del x, del del x, del del y, del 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 y, और यहाँ पर x plus y plus 1, और यहाँ पर 1, और यहाँ पर minus x plus y plus y. अब इसके ज़रा cross करें, i, j, del del y करेंगे, minus 1, del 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 0, minus z, यहाँ पर आएगा, यहाँ पर आएगा, minus 1, minus 0, plus करके, यह close del del x, 0, del del y करेंगे, तो minus कर वन आजएगा, तो माइनस i, plus j, minus k आएगा, यह तो curl और u आएगा, अब हमें curl u निकल ले, u dot curl u, u cross curl u, कुछ भी कहने काल सकते हैं, बतो, u dot curl u निकला, अब u का curl u के सा dot करें, तो curl u निकला, del cross u निकला, तो curl u में लिया, अब जराएगा, u dot curl u निकला, ना, u dot curl u, u dot curl u निकला, यह तो निकला, ना, u के वल रखी, यह तो, x plus y plus 1 into i, plus j, minus x plus y into k, तो यह रहा, और dot, dot यह तो, कितना है, minus i plus j minus j, dot ले रहा, लिए उसकी वैसे कट गया से इसका ये जबाता है। तो यहां पर फट्र इतना धिया हुआ है। तो डाइवर्जेन सेट निखालना है, अच्छा, एफ वेक्टर पहले तो, एफ वेक्टर तो फोड़ा सो सॉल्व करने, एफ वेक्टर हमारे पास देल, XQ प्लस YQ प्लस ZQ माईनस 3XYZ दिया है, यहाँ पर देल की वेलो गरम रहे हैं, तो आई देल देल एक्स प्लस Z देल देल वाई, Z देल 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 प्लस K देल देल की वेलो रहे हैं, और यहाँ पर रहा, XQ प्लस YQ प्लस ZQ माईनस 3XYZ हमारे पास यहाँ अब इसको अंदर लें, आई इंटू देल देल एक्स प्लस Z का किया, तो यहाँ पर 3X स्क्वेर आया, यहाँ X लेंगे 0, 0, यहाँ पर है, माईनस 3YZ, J. Del Del Y किया करा आपी है 3Y square Del Del Y minus 3X Z to यह रा और plus K Del Del Z किया 3Z square minus 3X Y मारे पास किना यह तो F अब और मारे का सेख़ना है अब हुमें क्या करना है? Divergence F कि कालना है Divergence F मिठालना है Divergence F का मतलब Del dot F अब बाए बेल का मतलब i-dell x i-dell x plus z-dell y z-dell y plus k-dell y और इसका dot निकालना है dot i into 3x square minus 3yz गे रहा और plus j into 3y square minus 3x z गे रहा और plus k into 3z square minus 3xy पास गे रहा तो अब यहाँ पर उमने जो इसके divisions निकाला है तो यहाँ पर आया i dot i would one हो गया और यहाँ पर आया del x of 3x square minus 3yz to the y dot j of 1 हो गया del del y of यहाँ पर 3y square minus 3x z गे रहा k dot k 1 हो गया del del x यहाँ पर 3z square minus 3xy मने पास गे रहा अब इसके ज़रह del x कर रहा है कि यहाँ पर 6x आएका यहाँ पर x in 0 तो देल डेल बाई 6y आगा, y है यह निए 0, 6z आगा, 6 बहर आगा, x plus y plus z आगा, खेरें तो इसकी वेलू कितनी आगे, 6 into x plus y plus z, तो इसका 0 से सही, कुछ कोश्यों जिना होगा है, कुछ कोश्यों होगा है, दे वेक्टर नॉर्मल तो दे सर्कस एक 1 तो देस क्या है, सबसे पहले जो वेक्टर नॉर्मल होता है किसी भी सर्कस पर, donc spider-play यह व्क प्सक्षद छिए руки ऐससे अर्षद्यकर दो घडिपने यह वक्रHaarten अर्ष अर्षद्यकर अर्षदनल पना अं grab वक्रमाइल और लख मौाइल अर्षद्यकर न्लिफद्यकर अर्षद्यकर इससे अंडिकर si यह फाई है, Delphi निकालने, Del का मतलड, I delta del X plus Z delta del Y plus K delta del Z आप I की वेल्डन, X square minus, XY plus YZ minus, यह Delphi निकालने, Delphi निकालने के बार जिस पोइंट पे का रहा हूं वो कॉइंट रखना उसका मौन्ड लिकल्स से डिवाइध तरह यह उरेखना हूं i into यहाँ पे del del x से करेंगे तो 2x आएगा minus y और 2x minus y यहाँ पे x है नहीं plus z del del y करेंगे तो इसके लिए minus x plus z plus a del del z करेंगे तो यहाँ पे आएगा y point रख लें at 1 2 3 1 2 3 रख लें अपे del y is equal to 2i 2 into 1 minus 2 plus z this is minus 1 plus 3 plus k y कि जगर 2a यह तो जिरो हो गे that is 2z 2z plus 2 अब देखेंगे यहाँ पे दर है del 5 del 5 करेंगे 1 करेंगे अदर रूपाय स्वे पेंगे 4 रख रख रूपाय स्वेंगे 4 to z that is 4 get 1 अब वेक्टर नॉर्मल जो आपास रहा get 2 रहा तो n करेंगे विपस तो करें Delphi upon mod of Delphi. Delphi की वालू, 2J plus 2K, 2J plus 2K upon 2 root 2, 2, 2 को में लेके ठाट है, J plus K upon 2, this is the vector number, J plus K upon root 2, this is the vector number. तो J plus K upon root 2 है, तो लास्त को में लेके ठाट है, that is J plus K upon 1, this is the vector number. उसके बाद next question जो है, बस आपको जब भी unit vector normal to the surface निकाल रहा हूं, तो इसको 5-2-0 vector प्लाके खाले लो, scalar function इसका delphi निकाल, उसका modulus निकाल, जो point दिया बढ़ रहा हूं, और उसको डिराइट के लो, तो यह unit vector प्लाके बस सिंदेगा. उसके बाद है 24th question कहे रहा है, कहे रहा है कि, angle between surfaces, दो surface के बीच के बीच के angle का, तो सबसे पहली बाद दो surface अगर है, तो angle between surfaces होता है, उसका यह पबला होता है, cos theta is equals to del phi 1 dot del phi 2 upon mod del phi 1 into mod del phi 2, यह वो, तो अब क्या करने del phi 1 निकाले, तो पहले बादे तो phi 1 दो सब, इसको किसके रहा है, x square plus y square plus z square minus, यह दो surface के बीच के angle लिच के अगर लेका formula होता है, 5 1 ले लिए, अब जेरा del phi 1, और A to 5, 5 to z minus x square minus y square minus y square plus 3 is equals to z, del phi 1, del phi 1 का मतला, i del del x, i del del x, z del del y, k del del z, और यहाँ पे 5, 5 1 हमारा है, x square plus y square plus z square minus x square, इसका del del x square के इतना है, 2 x है, और नहीं है नहीं, plus z इसका किया, 2 y आया, k del del z किया, 2 z है, partial में जिसके respect में करना होता है, उसी का होता है, बागी सब का होता है, a point बच्चो कितना है, at 2 minus 1, रखते है, 2 into 2 into 5, plus 2 into y के जगा minus 1 into z, plus 2 into 2 into, यह प्ला रहा, that is 4i minus 2z plus 4, this is del phi, नहीं, 1 existना है, अब जर्ए del phi 2 निकातो, del phi 2 का उत्या, del phi 2 का उत्या, del phi 2 का उत्या रहा, i del del x, i del del x, j del del y, j del del y, k del del y, और phi 2 कि बेल जो रहा है, यह रही, z minus x square minus y square प्लस त्या, i del del x के यह, minus 2x आया, j del del y के, minus 2y आया, k del del jet के यह, k del del jet के यह, देल्ड ट्लवी टो तुछ तो मैनस्तु हमाईया अब चलिए अगर आप कॉस्ठीट है निकालते हैं, कॉस्ठीट इसका मौड भी चाहिए है, मौड देल फाइटू भी चाहिए, अंडरू 16 प्लस माइनस पोर क्रेस्ट प्लस फ्लस फ्लस फन अंडरू 21 तब कॉस्ठीट अब बहाँ देल फाइवन, डोट देल फाइटू, मतल देल फाइटू, मोड देल फाइवन, में अपर मौड देल फाइवन निकाल लायै, इस 16 प्लस 4 प्लस 16 है, 16 प्लस 4 ध्यूस sittर रह ज़िए, Praites ether 5 रूटे जिकर यह, सीक्स रूटoplan की प्लस 4 अपान 6 sex है, उकल कितना अगर je 8 डोटल किया, मौड ENस देल प्लस फ्लस प्लस प् अधिर कोषड दग है होगए तुरीज थी रूट रूट लाक भाइ भाइ को खोन लिग्मिem निकाल लिए and del phi2 निकाले, वह point रिखें वाठ निकाले, del phi1. del phi2. जएससे दो vector के बीज़ कहीं लिगे लगा है del फ़ेन को दो vector ले veggie काई douhe and wrote mod del phi1mod del phi2 एक जरा last question है, तो इसका B option असले है तो टारेक्शनल derivative अब last question जो है कह़ा है टारेक्शनल derivative क्या है directional derivative data किका कोई सेलर कोइन वोन हो तो directional derivative किसी वेक्टर की direction में जो होता है directional derivative क्षिस करता है , that is del5.a cap the f दिया होगा तो analog.a cap kya होता तो वेक्टर की directions में unit vector होता है del5 निकालेकर हो सतौ・ तो ही तो मेरे पस दिया हूं है पहले डिक मेरु फर ना का आए डल, डल एलकस ज ज दल, डल, डल इलकस घं, एकस की नगा तो आई है निए, k delta लेट गिया, x3y plus 8xz आगिया, x3y plus 8xz आगिया, तो at किस कोई प्रेट, 1, minus 2, minus 1, i3, x1 प्रेट कर 1, minus 2, minus 1, 4z, minus 1 का स्वेट, plus jx, 1 का कीव, 1, z, minus 1, kx, 1 का कीव, 1, y, minus 2, 8x कीज़ेगा 1, z कीज़ेगा minus 1, वे इतना है, k plus 2 आगिया, 6 आगिया, 6 plus 4 आगिया, minus j आगिया, k, minus 2, minus 8, 10i, minus j, minus 2, यह तो डर्वक माइन आगिया, kis system, a-cap निकल ले, a-vector कीज़ेगा, a-vector इतना दिया हुआ, a-vector जिस vector के डर्वक सुमर, 2y, minus j, minus 2, a-cap क्या है, a-vector अपॉन, mod of a, मतलब, 2y, minus j, minus 2 के, इसका, 4, plus 1, plus 2, 3 आगिया, 2y, minus j, minus 2 के, अपॉन, अगिया, directional derivative के रहा, directional derivative जो रहा, बुकुश स्का, directional derivative के रहा हुआ, डलफाइ, dot, a-cap, डलफाइ, dot, a-cap, डलफाइ, dot, डलफाइ, यह, तनाई, minus j, minus 10 के, dot, a-cap, y, minus j, minus 2 के, अपॉन, 3, यह, 20 आगिया, और, प्लस का, 1 आगिया, प्लस 20 आगिया, अपॉन, 3, तो, यहां के फुर्ण सब्सक्राइब अगिया, 20, plus 1, plus 20, 2, y, minus a, minus 2, 1, 3, 20, plus 1, plus 30, 4, 1, by 3, प्लसे जिलेट चेट करते, x, q, y, z, i, del, del, x किया, तो, 3, x, square, y, z, 4, z, square, j, y, x, q, z, यहां करेया, नहीं, k, z, प्लसक्राइब, प्लसक्राइब, x, q, y, plus 2, z, तो, k, k, z, आगिया, अगिया, 1, minus 2, minus 1, यहां के x, minus 1, minus 1, minus 1, plus 4, z, k, j, minus 1, minus 1, plus 4, z, k, j, minus 1, minus 1, minus 1, or, x, square, 1, minus 1, minus 1, minus 1, minus 1, k, x, square, 1, and y, minus 2, plus 8, x, 0, 1, or, z, 0, minus 2, तो, that is, plus 6, plus 4, minus 1, plus k, minus 2, minus 8, then i, minus a, minus 10, k, here, 2i, minus a, minus 2, k, upon a, square, plus 3, square, plus 3, square, green आगिया, तो, x, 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 and 0, so, here, तो, here, I add, 2i, minus a, minus 2, k, 20, plus 1, plus 21, that is, 41 by 3, 2, last two options, that is, 41 by 3, 64 by 3, now, it is 41 by 3, this list, d options, x square, होता, to, to, then answer change, abhi x square है, to, तो यह 41 by 3 option है, तो 3 option को सही कर लें, 41 by 3 कर लें तो बच्चो इस टाइप के question, differentiation of factor के divergence कर लग सारे टाइप के question हमें किये हैं तो प्लीज लाइक, share and subscribe जरूर करें, thank you for watching my video